नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। I hope दोस्तों आप लोग यहाँ पर सभी अच्छे होंगे एंड मार्केट से काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना रहे होंगे। दोस्तों मैं तो काफ़ी दिनों से एक्टिव नहीं हूँ, मैं यहाँ पर लाइव भी नहीं कर पा रहा हूँ, साथ में टेलीग्राम पर भी इतना अपडेट नहीं दे पा रहा हूँ। जो मेरी टीम है वो यहीं पर सारा अपडेट दे रही है, बट दोस्तों कहीं ना कहीं मैं कल से एक्टिव हो, होने वाला हूँ कि मैं कल से लाइव भी आने वाला हूँ और कल से आपको मैं टेलीग्राम पर डेटा वगैरह शेयर करने वाला हूँ। फिर भी दोस्तों जो मेरी टीम है वो लगी रहती है और आपको प्रॉफिट देने में हमेशा पीछे नहीं हटती है। अगर आज आप देखते दोस्तों कि कहीं ना कहीं हमने बैंक निफ्टी में प्लान भी किया था सी साइड का, जहां पर काफ़ी लोगों ने स्कैल्पर के काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाया है। आप प्रॉफिट हमारे इस प्रॉफिट को जो है चेक कर सकते हो। यहाँ पर मैं अगर एक्टिव नहीं होता हूँ तो मेरी टीम प्रॉपर अपडेट देती है, आपको जो भी अपडेट मिलता है वो यहाँ पर प्रॉपर अपडेट देती है। हमने यहाँ पर बैंक निफ्टी एक सी प्लान किया था, सुबह सुबह के टाइम उसका जो प्राइस चल रहा था वो 310 के आसपास चल रहा था और उसने तीन सौ सत्तर रुपये का हाई बनाया है। फिर भी दोस्तों अगर देखा जाए तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि यार मुझे अब मार्केट में एक्टिव हो जाना चाहिए और आपके लिए यहाँ पर प्रॉपर सब कुछ आपको देना चाहिए टेलीग्राम पर और लाइव मुझे आना चाहिए, जो मैं कल यहाँ पर प्रॉपर लाइव आने वाला हूँ। दोस्तों अगर अपन आज का मार्केट देखें तो आज दोस्तों अपन बहुत कुछ की पॉइंट अपन यहाँ पर कवर करेंगे कि भाई मार्केट जो गिर रहा है उसके पीछे रीज़न क्या है। दोस्तों अगर अपन देखें कल के मार्केट में जो मैंने वीडियो बनाया था, मेरा थंबनेल भी चेक कर सकते हो भैया, हज़ार पॉइंट का क्रैश हो सकता है। मैंने आपको कुछ लेवल दिए थे निफ्टी और बैंक निफ्टी में। मैंने आपको निफ्टी का ये एक हडल दिया था कि अगर ये निफ्टी के इसको ब्रेकडाउन करता है तो निफ्टी अपने को बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी और निफ्टी अपने गिरावट देखने को मिली। बट दोस्तों अगर अपन साथ में देखें तो अपने को आज रिलायंस में साढ़े तीन परसेंट के समथिंग गिरावट देखने को मिली। एच डी एफ सी इतना नहीं गिरा, एक्सपायरी था उसका बैंक निफ्टी का। अगर अपन वही देखें तो आई सी आई सी आई बैंक यहाँ से क्या कर रहा था कि सुबह के टाइम पे ऊपर जा रहा था और एच डी एफ सी नीचे आ रहा था। मतलब हमारा जो पूरा बैंक निफ्टी था वो एक तरीके से वो साइडवेज टू वोलेटाइल हो रहा था। बट अगर अपन आज देखें मार्केट में भैया अडानी इंटरप्राइज देख लेते हैं, अडानी ग्रीन एनर्जी यहाँ पर देखें तो कहीं ना कहीं दोस्तों अडानी ग्रीन एनर्जी आप चेक करोगे तो कहाँ पर प्राइस था अगर अपन आज का देखें तो कम से कम जो गिरावट हुई है अडानी ग्रीन एनर्जी में वो अपने को यहाँ पर 12 परसेंट के अराउंड अपने को अडानी ग्रीन एनर्जी में गिरावट देखने को मिली। फिर वही अगर अपन अडानी पोर्ट में देखें तो सवा छः परसेंट यहाँ पर अपने को अडानी पोर्ट में गिरावट देखने को मिली। अडानी इंटरप्राइज में अपने को यहाँ पर साढ़े नौ परसेंट गिरावट देखने को मिली। और वहीं अगर अपन आज देखते हैं मिड कैप को, दोस्तों आज मिड कैप पहली बार यहाँ पर देखा जाए तो अपने को मिड कैप में यहाँ पर सवा चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। देखा जाए तो मिड कैप यहाँ पर पूरा धराशायी हो चुका है, मिड कैप यहाँ पर नीचे आ रहा है। अब दोस्तों मैंने जो वीडियो बनाया था मैंने ये कहा था कि कि जो यूएस का सीपीआई डेटा है जो एक्सपेक्टेड है वो यहाँ पर आने वाला है 3.1 परसेंट, बट वहाँ पर 3.2 परसेंट आया, फिर भी उसका वहाँ पर कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ। फिर भी अगर अपन यहाँ पर देखते हैं डाउ जोन को तो यहाँ पर अपने को पॉजिटिव ही देखने को मिला था। जैसे आप नेस्डेक चेक करोगे तो डेढ़ परसेंट ऊपर था, एस एन पी एक परसेंट से ऊपर था और यहाँ पर देखें तो डाउ जोन यहाँ पर आधे परसेंट से यहाँ पर अपने को डाउ जोन ऊपर था, फिर वहाँ पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा है। बट दोस्तों अगर अपन अपना मार्केट देखें तो अपने मार्केट में कुछ अलग ही सीन चल रहा है। सीन ये चल रहा है कि जो अपना इन्फ्लेशन डेटा था वो तो सही आया है, बट कहीं ना कहीं जो एसबीआई की न्यूज़ दोस्तों वो कहीं ना कहीं मार्केट में कन्फ्यूजन पैदा कर रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो अपना मार्केट वो गिर रहा है। अब यहाँ पर एसबीआई ने क्या करा है कि एसबीआई ने जो इलेक्ट्रॉनिक सॉरी गाइस इलेक्ट्रॉनिक जो बॉन्ड होते हैं उनके नाम तो दे दिए हैं एज ए कहीं ना कहीं वो पंद्रह तारीख को शाम को वहाँ पर कवर हो जाएंगे, बट एक कन्फ्यूजन वहाँ पर बना हुआ है जिसकी वजह से मार्केट में कोई गिरावट देखने को मिल रही है। बट दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कल का मार्केट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों? उसके पीछे का रीज़न है कि कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी अपने सपोर्ट लेवल पे आ चुका है और वहाँ से बैंक निफ्टी अगर बाउंस बैक भी देता तो अपने को जो है बैंक निफ्टी ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। बट अपन यहाँ पर दोनों साइड के लेवल को कवर करेंगे कि अपन किस तरीके से प्लान करने वाले हैं। देखो दोस्तों जो मैंने आपको लेवल दिए थे वो लेवल प्रॉपर काम आए हैं। मैं कल यहाँ पर एक्टिव होने वाला हूँ, कल मैं लाइव आने वाला हूँ। मैं भी लाइव नहीं आ पा रहा था, थोड़ा सा मेरा तबीयत ख़राब था, मेरी वीडियो भी नहीं आ पा रही थी, फिर भी मेरी टीम आपके लिए पूरी कोशिश कर रही थी, प्रॉपर आपको सारे अपडेट दे रही थी। तो कहना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर मैं अपडेट ना कर पाऊँ तो जो मेरी टीम होती है प्रॉपर आपको अपडेट देती है, बट मैं कल से प्रॉपर अपडेट करने वाला हूँ जिससे कहीं कहीं ना कहीं आपका बहुत कुछ फ़ायदा होने वाला है। तो कहना चाहता हूँ टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम सुरेश पीपावंशी है, स्वागत करता हूं एक बार और आपको इस वीडियो में। और कहना चाहता हूं यार कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा। मुझे पूरा भरोसा है दोस्तों कि आप इस वीडियो को लाइक करोगे, साथ में आपके भाई को सपोर्ट करोगे। चलिए हम यहाँ पर पहले देख लेते हैं आखिर में डेटा, फिर अपन बात करेंगे थोड़ा सा गिफ्ट निफ्टी और थोड़ा सा अपन जो है वर्ल्ड मार्केट को समझ लेंगे। चलिए अगर हम दोस्तों आज का डेटा चेक करते हैं निफ्टी में, तो निफ्टी का जो डेटा दोस्तों आज बेरिश था। <coughs> सॉरी गाइस, यहीं पर अगर अपन आते हैं तो आज निफ्टी में दोस्तों बहुत ज़्यादा कॉल राइटर अपने को देखने को मिले। कॉल सेलिंग निफ्टी में ज़्यादा है, अगर अपन समझे तो निफ्टी यहाँ पर अपने को डेटा के हिसाब से बेरिश लग रहा है। और वहीं अगर अपन बात करते हैं बैंक निफ्टी में दोस्तों एक लेवल आता है जहां पर 47,000 के लेवल पर 11-11 लाख के आसपास यहाँ पर अपने को कॉल राइटर और पुट राइटर का लेवल देखने को मिल रहा है। मतलब आज जो बैंक निफ्टी नहीं गिरा उसके पीछे का रीज़न यही है दोस्तों कि आज 47,000 का लेवल था, वहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न था कि भाई इसी लेवल पे क्या हो रहा है कि कॉल राइटर बैठा हुआ है और पुट राइटर बैठा हुआ है, जिसकी वजह से थोड़ा सा आज बैंक निफ्टी अपने को थोड़ा ट्रेपी होता हुआ देखने को मिला। बट अगर अपन ओवरऑल डेटा देखें बैंक निफ्टी का तो बेरिश ही है और निफ्टी का अगर अपन देखें तो निफ्टी का ज़्यादा बेरिश है। वहीं पर बात करते हैं आखिर अपन गिफ्ट निफ्टी के बारे में। दोस्तों थोड़ा सा नेगेटिव हो चुका है। जब मैं इसको पहले चेक कर रहा था तो यहाँ पर ये माइनस पंद्रह पॉइंट था और माइनस यहाँ पर उन्नीस पॉइंट हो चुका है। मतलब देखा जाए तो गिफ्ट निफ्टी यहाँ पर ओवरऑल अपने को बेरिश देखने का मिल रहा है। बट अगर अपन यहीं पर आ जाते हैं डाउ जोन फ्यूचर के बारे में और थोड़ा सा पेज को अपन रिफ्रेश करते हैं तो चलिए देखते हैं यहाँ पर तो 22 पॉइंट अपने को डाउ जोन फ्यूचर अपने को पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। और वहीं अगर अपन वर्ल्ड मार्केट को देखें, ऑस्ट्रेलिया मार्केट इनको देखें, चाइना मार्केट थोड़ा सा नीचे है, हांगकांग भी यहाँ पर थोड़ा सा नीचे है, इंडोनेशिया पॉजिटिव है, जापान नेगेटिव हो चुका है, मलेशिया यहाँ पर ने, नेगेटिव हो चुका है। देखा जाए दोस्तों काफ़ी जो सारे जो मार्केट है वो अपने को जो है नेगेटिव होते हुए देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों कहना चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हो कि अगर आपने किसी स्टॉक को होल्ड करके रखा है, आप उसका व्यू जानना चाहते हो, उसके लेवल आप जानना चाहते हो, तो आप मुझे कमेंट करना कि सर इस स्टॉक के बारे में मुझे जानना है। तो मैं क्या करूँगा कि जो अपना टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर मैं अपडेट कर दूँगा चार्ट के साथ में, ताकि आप चार्ट को देखते हुए लेवल को समझ पाओगे कि भैया क्या होगा। क्योंकि अगर अपन आज देखें मार्केट में जो स्टॉक गिरे हैं बहुत ज़्यादा गिरे हैं। अगर अपन I R F C को देखें तो दोस्तों आज कहीं ना कहीं यार सवा नौ परसेंट गिर चुका है स्टॉक। और दोस्तों आपको पता है काफ़ी लोगों ने इस स्टॉक को, किसी ने डेढ़ सौ पे लिया है, किसी ने साठ पर लिया है, किसी ने सत्तर पे लिया है, तो ये भी स्टॉक यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गिरा है। तो अगर आप किसी स्टॉक के बारे में जानना चाहते हो तो मेरे को आप कमेंट जरूर कर देना, मैं इसका प्रॉपर आपका सोल्यूशन ढूंढूंगा। अगर किसी स्टॉक के बारे में कमेंट चाहता आएंगे तो मैं प्रॉपर यहाँ पर कवर करूँगा और आपको मैं टेलीग्राम पर प्रॉपर अपडेट करूँगा। कल तो मैं लाइव आने वाला हूँ दोस्तों, कहना चाहता हूँ कल लाइव सभी लोग ज्वाइन कीजिएगा। कल मैं आपकी प्रॉपर हेल्प करना चाहता हूँ अपने लाइव सेशन में। चलिए यहीं पर बात करते हैं कि आखिर अपने को बैंक निफ्टी में किस तरीके से कल अपने को प्लान करना है। दोस्तों ये बैंक निफ्टी का पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है। अब मेरा जो व्यू है दोस्तों कल के लिए थोड़ा जानना यहाँ पर कि अगर अपन बैंक निफ्टी को देखें तो बैंक निफ्टी इस ट्रेंड लाइन को प्रॉपर फॉलो कर रहा है। मैंने कल आपको लास्ट टाइम में बोला भी था कि यार ये ट्रेंड लाइन प्रॉपर अपने चार्ट पर लगा लीजिएगा, ये काम आ सकती है और आज ये मार्केट में प्रॉपर काम भी आई है। और वहीं अगर अपन यहीं पर बैंक निफ्टी को देखें तो बैंक निफ्टी यहाँ से लगातार ऊपर गया, फिर इस पॉइंट पे आ चुका है। और अगर अपन ओवरऑल बैंक निफ्टी को समझें तो बैंक निफ्टी दोस्तों इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक अपने को फिबोनाची के लेवल पर है ये, इसका 60% लेवल आता है 46,613। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा अलर्ट होना है कि आप किस तरीके से प्लान करना। देखो अगर आप स्कैल्पिंग करना चाहते हो डाउन साइड में बैंक निफ्टी में तो आपका लेवल रहेगा ये वाला। अगर 46,730 को ब्रेक करता है तो आप एक 100 पॉइंट से लेके 150 पॉइंट का एक स्कैल्प हो सकता है डाउन साइड में, जो मुझे लगता है। अगर 46,730 का लो ब्रेक होता है तो हमको बैंक निफ्टी दोस्तों एकदम से जो आएगा ना, मैं थोड़ा सा और यहाँ पर क्लियर लिख देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। दोस्तों मेरा थोड़ा वॉइस सही नहीं आ रहा होगा आपको, जो पहले जैसा वॉइस था वो नहीं रहा अब, पर वो धीरे धीरे कवर हो जाएगा, ठीक है। देखो अगर ऐसे इस पॉइंट को ब्रेक करता है तो अपने को यहाँ पर दोस्तों प्राइस यहाँ तक आता हुआ देखने को मिलेगा स्कैल्पिंग में 46,600 46,623, आप ये लेवल मान सकते हो कि इस लेवल पर अपने को जो है बैंक निफ्टी आएगा। अगर इस लेवल के नीचे प्राइस सस्टेन करता है तो फिर अपने को आराम से यहाँ पर 46,500 एंड 46,350 के लेवल अपने को डाउन साइड में जो है देखने को मिल सकते हैं। बट अपने को यहाँ पर क्या करना है, अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो अपने को ये तो अपना पहला टारगेट रहेगा, यहाँ पर अपने को स्कैल्पिंग करना है, क्योंकि जोन दोस्तों यहाँ पर 60% रिट्रेसमेंट का जोन है। जो बैंक निफ्टी इतना ऊपर गया था तो हो सकता है कि यहाँ पर प्राइस क्या करे, एक रिट्रेसमेंट लेके प्राइस अपने को वापस ऊपर जाता हुआ देखने को मिले। अब क्यों देखने को मिले, क्योंकि मार्केट में दोस्तों जो लिक्विडिटी होती है, जो स्टॉप लॉस होते हैं मार्केट में, स्टॉप लॉस कहीं ना कहीं इस पॉइंट पे जो है बन चुके हैं। मार्केट हो सकता है कि इनके स्टॉप लॉस निकालने के लिए <coughs> मतलब इनके स्टॉप लॉस निकालने के लिए दोस्तों मार्केट कहीं ना कहीं अपने को यहाँ तक जो है जाता हुआ देखने को मिले, क्योंकि लिक्विडिटी ऊपर है तो मार्केट ये भी तो कर सकता है कि डायरेक्ट हमेशा नीचे तो नहीं आता है। मार्केट हमेशा क्या करता है कि जहाँ पर लिक्विडिटी होती है वहाँ के स्टॉप लॉस निकाल के फिर मार्केट गिरता है। तो आपको ध्यान देना है कि अगर आप सेलिंग कर रहे हो तो सेवन थर्टी, सेवन थर्टी के नीचे अगर आप स्कैल्पिंग करते हो तो वहाँ पर आपको आराम से यहाँ पर 150 पॉइंट की आप स्कैल्पिंग जो है कर सकते हो, 100 पॉइंट की स्कैल्पिंग आराम से आप कर सकते हो। बट आपको ध्यान देना दोस्तों कि मार्केट में कहीं ना कहीं एक सपोर्ट एरिया मुझे देखने को मिल रहा है, वो ये वाला एक हडल यहाँ पर अपने को देखने को मिल रहा है। अब ये लेवल कौन सा है, अगर अपन यहाँ पर लाइन मार्क कर लेते हैं, चलिए हम यहीं पर आते हैं इस जोन को देखो तो मतलब दोस्तों अगर अपन जोन देखें तो अपने को जोन ये देखने को मिल रहा है 46,800, 46,800 का जोन और ऊपर अपना 47,000 का जोन। ये जोन दोस्तों अपने को यहाँ पर 200 पॉइंट का काफ़ी प्राइस यहाँ पर जो है वॉलेटाइल हो रहा है। इस जोन के अंदर आपको स्कैल्पिंग करना है, ठीक है, स्कैल्पिंग आपको करना है। और उसके बाद क्या हो दोस्तों, देखो प्राइस यहाँ पर आता है तो सपोर्ट लेगा 46,800, ठीक है। तो इस पॉइंट पे अगर ये आता है तो आप स्कैल्पिंग कर सकते हो इस लेवल के ऊपर 47,000 तक, ठीक है। ओनली 200 पॉइंट का आप स्कैल्पिंग कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर क्या है दोस्तों कि 47,000 का जो लेवल है यहाँ पर अपने को बहुत सारे जो है कॉल राइटर देखने को मिल रहे हैं। अब दोस्तों जो मेरा व्यू है बाई साइड में अग्रेसिव अगर आप बाई करना चाहते हो कि भैया बैंक निफ्टी ऊपर जा रहा है तो हम अग्रेसिव बाई कहाँ पर कर सकते हैं। देखो अगर अपन आज का देखें मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ से आया कि प्रॉपर रिजेक्शन लिया इस पॉइंट से और अपने को जो है बैंक निफ्टी नीचे आता हुआ देखने को मिला। दोस्तों मेरा जो व्यू है देखो 46,800 और 47,000 जो ट्रेंड लाइन है, यहाँ पर मेरा ओनली स्कैल्पिंग का व्यू रहेगा और मेरा यहाँ पर स्कैल्पिंग का व्यू रहेगा 46,623। अगर इसके नीचे जाएगा तो मैं यहाँ पर अग्रेसिव सेलिंग के लिए सोच सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पर ये 60% रिट्रेसमेंट का जोन ब्रेक होगा तो अपने गिरावट देखने को मिलेगी। 500 तक आएगा, फिर अपने को 350 तक प्राइस भी आ सकता है। बट आपको ध्यान देना है कि 46,800 और 47,000 ये लेवल जो है दोस्तों ये ओनली स्कैल्पिंग के जोन है। जैसे प्राइस इस जोन को ब्रेक करता है, क्योंकि यहाँ पर इसने क्या किया, एक रीटेस्ट किया है। अभी जो लेवल है दोस्तों ये लेवल आता है अपना 47,210। अगर इसके ऊपर प्राइस आता है तो फिर अपने को दोस्तों यहाँ पर 47,000।
500 के लेवल जो है बैंक निफ्टी में यहाँ तक अपने को जो है देखने को मिल सकते हैं, अगर इस जोन को ये प्रॉपर जो है बैंक निफ्टी ब्रेक करता है। तो आपको यहाँ पर ध्यान देना कि आप उस तरीके से काम करना है। और अगर 46,800 रहेगा और 47 रहेगा तो ओनली आपको स्कैल्पिंग करना है। बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ दोस्तों इस बात को कि मार्केट कहीं ना कहीं जोन में थोड़ा सा वॉलेटाइल बहुत ज़्यादा हो रहा है। अब यहीं पर बात करते हैं कि आखिर में अपने को जो है निफ्टी में किस तरीके से प्लान करना है। चलिए यहीं पर अपन देखते हैं। देखो अगर अपन निफ्टी को देखें दोस्तों, निफ्टी कहीं ना कहीं अपने सपोर्ट जोन पर आ चुका है, जहां से प्राइस दोस्तों बहुत बार क्या हुआ है, एक अच्छा खासा यहाँ पर प्राइस बुलिश हुआ। देखो यहाँ से अच्छा खासा बुलिश हुआ था, सपोर्ट ले रहा था प्राइस इस पॉइंट। तो आपको ध्यान देना दोस्तों कि जो मेरा लेवल है यहाँ पर, ये लेवल प्रॉपर काम करेगा। जहाँ तक मुझे लगता है कि इस लेवल पर एक ट्रेप भी बन सकता है। ट्रेप कैसे, देखो देखो ये एक सपोर्ट एरिया है। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो लिक्विडिटी भी है, एक काफ़ी अच्छा डिमांड जोन भी है। अब मार्केट यहाँ पर क्या कर सकता है, अगर आप सेलिंग का व्यू रख रहे हो कहीं ना कहीं निफ्टी में दोस्तों, ये जो लेवल है 21,860 का लेवल आप आराम से मान सकते हो। इस लेवल को ब्रेक करेगा तो जो मेरा टारगेट रहेगा स्टार्टिंग पॉइंट में 21,820। अगर आप करते हो सपोर्ट जोन पर, यहाँ पर आपको ओनली 40 पॉइंट का स्कैल्पिंग करना है नीचे वाले पॉइंट पे। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर एक जो एरिया है 21,820, 21,800, इस एरिया पर थोड़े पुट राइटर ज़्यादा हैं, जो पुट सेलर है वो यहाँ पर बैठे हुए हैं। क्योंकि दोस्तों पहले ये प्राइस जोन जो था एक प्रॉपर एक डिमांड जोन बन चुका था, यहाँ से प्राइस बार बार ऊपर जा रहा है। मतलब कहीं ना कहीं इस लेवल पर क्या है, 820 के लेवल पर, 21,820 के लेवल पे पुट राइटर के स्टॉप लॉस पड़े हुए हैं। अगर 21,860 का लेवल नीचे ब्रेक होता है तो अब यहाँ पर 40 पॉइंट का स्कैल्पिंग कर सकते हो। बट कल यहाँ पर ध्यान देना है कि अगर कल मार्केट देखो प्राइस आके ऊपर अगर विक छोड़ता है, यहाँ पर यहाँ पर अगर विक छोड़ के ऊपर जाता है दोस्तों, फिर अपने को यहाँ पर जो है निफ्टी इस तरीके से ऊपर जाता हुआ जो है देखने को मिल सकता है। अगर मान के चलो प्राइस सुबह के टाइम पे नीचे आता है, अपने यहाँ पर डाउन साइड का स्कैल्पिंग, या फिर मार्केट ऊपर जाके इसी पॉइंट पे इस तरीके का रिटेस्ट पॉइंट कर रहा है और मार्केट कहीं ना कहीं इनके लिक्विडिटी लेने के लिए यानी स्टॉप लॉस लेने के लिए मार्केट ऊपर जा रहा है, 21,860 से इस तरीके से ऊपर जा रहा है, तो फिर अपने दोस्तों आराम से यहाँ पर 22,050 के लेवल अपने को देखने को मिल सकते हैं। स्टॉप लॉस हंटिंग का सेटअप यहाँ पर इस तरीके से बन सकता है, जो दोस्तों आपको ये सेटअप कोई नहीं बताएगा, क्योंकि मार्केट में अगर अपन ओवरऑल देखा जाए मार्केट में कुछ स्टॉप लॉस है, मार्केट ने यहाँ पर अभी तक कोई रिट्रेसमेंट नहीं लिया है, कोई यहाँ पर कोई पुल बैक नहीं लिया है। इस तरीके से जो रिट्रेसमेंट होता है वो अभी तक यहाँ पर ऐसा कोई रिट्रेसमेंट नहीं आया है। तो अगर इस पॉइंट पे ऐसा सेटअप आपको देखने को मिलता है तो यहाँ पर आप बिंदास मेरे हिसाब से स्टॉप लॉस हंटिंग सेटअप को आप यूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों मेरा जो व्यू है, देखो मैंने आपको ये सेटअप बता दिया डाउन साइड में 40 पॉइंट। हाँ, अगर 21,800 के नीचे प्राइस सस्टेन करेगा तो फिर अपने को यहाँ पर 21,700 और 21,600 के लेवल अपने को देखने को मिल सकते हैं। बट मुझे नहीं लगता कल ऐसा होगा, क्योंकि कल इसका एक्सपायरी है। बट हाँ, अगर ये सेटअप बन गया तो आप इस सेटअप पर काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो। देखो दोस्तों आपको ध्यान देना है कि निफ्टी में एक और रिजेक्शन लेवल कौन सा है, वो है अपना 22,050 का लेवल। देखो अगर अपन निफ्टी को देखें तो निफ्टी को बाईस हज़ार के लेवल पर तो बहुत सारे होलसेलर बैठे हैं, बट ये जो लेवल एरिया दोस्तों ये प्रॉपर एक रिजेक्शन का लेवल बनेगा बाईस हज़ार पचास और बाईस हज़ार, ठीक है। अगर इस जोन में प्राइस आता है दोस्तों यहाँ पर आपको सेलिंग का व्यू दिखता है, आप सेलिंग कर सकते हो कि जोन में क्या है दोस्तों कि जोन में कहीं ना कहीं अपने को सेलिंग देखने को मिल रही है और यहाँ पर डेटा बेरिश भी है। अगर आप देखोगे कि मार्केट ऊपर तो गया बट लास्ट टाइम पे क्या करा कि जो कैंडल होता है उसने बहुत बड़ा अपने को यहाँ पर इसने विक छोड़ दिया है। तो बाईस हज़ार पचास और बाईस हज़ार का जो जोन है, इस जोन के अंदर आपको यहाँ पर सेलिंग का व्यू देखना है, क्योंकि यहाँ पर एक प्रॉपर रिजेक्शन का लेवल काम करेगा। हाँ, अगर ये बाईस हज़ार पचास के ऊपर प्राइस जाता है यहाँ पर, ठीक है, तो फिर अपने को यहाँ पर कहीं ना कहीं दोस्तों बाईस हज़ार एक सौ और बाईस हज़ार एक सौ पचास के लेवल अपने को अपसाइड में जो है देखने को मिल सकते हैं निफ्टी में इस तरीके से, ठीक है। तो आपको ध्यान देना कि आपको इस तरीके से काम करना है और थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सपोर्ट एरिया है, यहाँ पर आपको ध्यान देना दोस्तों कि यहाँ पर आप ट्रेप ना हो जाओ, काफ़ी एरिया जो है डिमांड एरिया बन चुका है। ये तीसरी बार प्राइस यहाँ पर आया है और तीसरी बार जो प्राइस होता है बहुत सारी बार रिस्पेक्ट करके प्राइस ऊपर जंप कर जाता है, जो मैंने देखा दोस्तों। मैं यही चाहता हूँ कि आप लोग कहीं ना कहीं अच्छे तरीके से ट्रेडिंग करो कल के दिन, और जो भी होगा दोस्तों मैं कल प्रॉपर जो है अपने टेलीग्राम चैनल पे स्टॉप प्लस हंटिंग के अगर सेटअप बनते हैं तो प्रॉपर मैं आपको गाइड कर दूंगा। तो कहना चाहता हूँ टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, कल तो मैं प्रॉपर एक्टिव होने वाला हूँ, कल मैं प्रॉपर लाइव आने वाला हूँ एक बजे। तो कह-, कहूँगा कि आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है लाइव का तो मैं यहाँ पर टेलीग्राम पर उसका लिंक डाल दूंगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो यार कमेंट जरूर करना कि आपको वीडियो में क्या सीखने को मिला। अगर आपको कुछ कमी लग रही है मेरे वीडियो में आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, बुरा नहीं मानूंगा। देखो हर आदमी में कुछ ना कुछ गलतियाँ होती है, हर आदमी में कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ होती है, तो आप कमेंट जरूर करना कि आपको वीडियो को कैसा लगा आपका वीडियो। चलिए दोस्तों मिलते हैं यार आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम आप सभी को यार।